हुआ पहुआ आपको जो है आने वाले एग्जांस में हेल्थ मेनती रहे चाहें आपका कोई भी एग्जाम है अभी आने वाले रिशेंटली एक्जांस में से एक है अब हम 99 question से हम start करेंगे कि क्या पूशा गया है या हम बोलते हैं शिवालिक mountain are popularly known as एक है मौलाक परवत एक है मेनाक परवत तो शिवालिक परवत को पहले तो आपको बदा होना चाहिए कि किस नाम से जाना जाता है तो शिवालिक परवत को मेनाक परवत के नाम से जाना जाता है और मेनाक परवत कहते हैं शिवालिक को शिवालिक के अलावा जो है वो धौलाधार को क्या कह जाता है दौलाधार को जो है वो मौलाक परवत कहा जाता है जो शिवालिक है इसका मतलब क्या होता है शिवाली का मतलब होता है शिव की जटाएं ध्यान रखना है इसकी जो उन्चाई है समुद्ध दल से वो मुखे रूप से जो है वो 350 मीटर से लेकर 1500 मीटर के बीच में जो है वो आती है यह भी ध्यान रखना है इसके उन्चाई और or दोलाधार परवद की ऐगर आम उसी तरह बात करें दोलर दोलाधार परवद के नाम से जानजहां और मुख्य रूप से ढमचाला के साथ लगता है वैसे और इस बहुत सारे अपको यह हैं को यह thích Ol aid देखिए काफी important है बोलते है महाराजा रंजीत सिंग appointed which of the following as the governor of kangra hills महाराजा रंजीत सिंग ने जुथा और इन में लिकित में से किसको जुथा वो kangra की पहाडियों का जोत्वा वो पॉइर्नर किया था देखिए को महाराजा रंजीत सिंग नें जिथा देशा सिंग मजीठिया को जो था वो kangra की पाड़ीं का गौर्णर जो था वह पॉइंट किया था तो देशा सिंग मजीठिया option c जो है उसे यहां से जानेगे आपको पताचलेगा कि कि की से उत्तरा से हुआ तो इन्हों ने बहुत ज़्यदा अटैक किये ब्लासपोर विलासपूर यहां से तंग आ गया ब्लासपूर ने गोर्खाओं को इन्वाइट किया कि आप आईए और संसार्चंद के उप्राम अटैक करेंगे गोर्खा यहां पर आए और 1805 के आसपास युद्ध हुआ संसार्चंद में इसको यहां परहार का सामना करना बड़ा और कांगडा किले में जाकर जुद्धाओ सरन लेनी पड़ी अब 1809 में महाराजा रंजीत सिंग ने जुथा हूँ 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 जुथा यह ब्लास पूर करता करो ब्लासपूर के फॉपर अिस टायम वा करते थे और यूद का हमें और यूद का Burada संसार चंथ का और गोरखाओं की सेussen यह माख्तान पर महल मोर्य है प्रिज्ञ ताइम मैं हमिरी पुर में पड़ता ये सुनेख औरकेगा अगला है जी 101 question बोलते हैं रोरा hydroelectric project is constructed on which river of हिमाचेद परदेश तो रोरा परियोजना जो है ये सतलूज नदी बेसिन के उपर बनी हुई है और ये कि नौर में स्थित्थ है 12 मेगावाट की ये परियोजना है option D. सतलूज जिसका सही answer है अब सतलूज तो आपको पता चल गया इसको कौन से नदी बेसिन पर बनी हुई है कहां पर स्थित्थ है कितने मेगावाट की है और भी कुछ परियोजना है जो मैंने कुछ दिन पहले ही revise करवाई थी आपको important जो ergonomic service related है उनको मैं एक और फिर से revise कर पर वाता हूं और doubt मत रखेगा जैसे की पहले रखा एक तो होगी आपकी जो मनिहार परियोजना है यह कुल्डू में स्थित्थ है और 2 मेगावाट की है ध्यान रखिए एक सावरा कुडू परियोजना तो है 111 मेगावाट की जो शिमला में स्थित्थ है सोरंग परियोजन परियोजना जो है यह शिमला में ही स्थित्थ है जो आप करेरी लेक सोच रहे हैं वह अलग होगी यह परियोजना अलग है करेरी परियोजना 4.80 मेगावाट की है शिमला में है और सतलूज नदी वेसिन के उपर यह बने हुए इसको लेगर बहुत कमेंट आए थे बताने क् परियोजना के बारे में डाउट बिल्कुल भी मत रखेगा और विकुछ जो प्रिविशली इंपोर्टन परियोजना एक्जाम में पूछी जा चुकी है उनको रिवाइस किजिए सौंग्टम कर्चम परियोजना हो गया यह कि नौर में स्थित है सतलूज नदी वेसिन पर ह भी में है इसके लाबा अंध्रा परियोजना जो है वो 16.95 में इसको कहा जाता है अजंता ओफ को कहा जाता है ऑजयन्ता हमालेस जो है वो ताबव मोनेश्टरी को कहा जाता है ताब्बो को कहा जाता है अजन्ता और एलॉरा जो है वो मसरूर रॉकर टेंपल जो की कांगडा में सित्या उनको कहा जाता है देखो यह जो ताब्बो मोनेस्ट्री है यह भी बहुत इंपोर्टन है इसको एक तो अजन्ता कहा जाता है और इस monastery के बार में question पूर जाता है कि ये कब construct की गई थी 996 AD के round जिठा ये construct की गई थी 996 और इसको बने हुए जो था 1996 में जो था वो 1000 वर्स पूरे हो गए थे उस दरान यहाँ पर celebration भी किया गया था 1996 में इसको बने हुए 1000 वर्स जो था वो पूरा हो गए था ती कारदं स्थी हो गई जहां फिकर्ण घणाथ बार मडाव इंव चरावा गुर्डा फि lleva मोनेश्ट्री ये depends सभी के बारे में आप मिलते जुलते गशेर रखे आए यहांप रहे है इन नुट इमपल का इस प्र इम पर और यह भी दो theookay और लोग्स पिस्ति ऑपूट्र द्यान रखेगा क्यलॉंग है और यह जो गॉंदला कैशल है गॉंदला फोर्ट है यह गॉंदला कैश यह भी लाउस्पिद्ति जो की के लॉंग है वहाँ पर कहीं पर यह च्बीया की आगे जान रखेए आगे देखाई लूटे जाएल्टि और रेवर ऑफ हिमाजल परदेश देखो रावी की सहाइक नदी है यह option है सही answer है रावी की जदा सहाइक नदीया नहीं पूछी गई है स्यूल ही बहुत बार पूछी गई है एक बात नोटेस हो चुगी है अगर इसकी और भी सहाइक नदीया पूछी जाए तो स्यूल हो गया तं है यहाँ विंजर मेला लगता है यहाँ पर सुभी मिला बटा है जू थैप सारे काल के दुरान ये म्यूजियम भी स्थापिट किया गया था उन्हेस वाट के आसपास इसके स्थापना की गई थी ये सारे के सारे मिलते जुलते questions हैं चमबा से related और जो exams में पूछे गई हैं उन्हें चमबा के राजा मुसान वर्मन के बारे में यह तो basic question 89 question देखिए बहुत repeated question है which is largest artificial यहां पर artificial पूछा गया है तो गोविन सागर जो है वो सबसे बड़े क्रित्रिम जील है हिमाचल प्रदेश की natural पूछते तो natural जील कौन सी होती नेरेनुका जील जो कि सिर्मोर में सित्या वो सबसे बड़ी natural जील के बारे में बात करें गोविन सागर जील है इसकी construction 1955 में स्टार्ट हो गई थी और 1962 में जो था यह बनकर complete हो के था जो कि गोविन सागर डाम है यह ध्यान रखिए इसके बारे में आगे सा के बोलते हैं चबुत्रा हिल्स लोकेट इन विच डिष्टिक ऑफ हिमाचल प्रदेश जो चबुत्रा पहाडियां है यह मदर मंदीर पूजाता है कि काम पर सित्थ है अमिरपूर में चकमो में जो है वह बावाबालकनाथ डिग्री कॉलेज भी सित्थ है गशोता मेला हमिरपूर में लगता है सुजानपूर की होली जो है वो काफी फेमस होती है वो हमिरपूर में लगती है सुजानपूर में सैनिक स्कूल भीष्टित है कि सोला संगी धार ये वह अम सोब्स दोनों अपने त्यान रखनी ये दोनों वह अदम रखनी हैं उसक को पूर्फॉर में और हमिल्पॉर में मियं पढ़ता है जहां पर 8105 8106 मैं त्युण वक्राणाँ और महराज को ईतुर Movile अंबयाता ईंतर्ब किस जीले में मनाया जाता है किस जीले में लगता है कांगणा कांगरा का मंद्री बहुत सरदार लूब आते हैं तो कालेश्वर मंदर की बात कर रहे थे इसमें भी यह जो मेला लगता है कालेश्वर मेला यह जो है वो अपरेल के महीने में लगता है यानि कि अभी अपरेल महीना चला है तो यह तो यह मेला हो गया होगा या तो फिर होगा भी आने वोले टाइम में इस महीने में अभी जो शिवरात्री जप से हुई है उसके बाद मेलों का एक तिहार जो है वो स्टार्ट हो गिया शिवरात्री मंडी की फेमस होती है पहले ये ध्यान रखना है उसके नलवाडी मेला होता है जो मार्च में हिने में होता है नलवाडी मेला जो है वो बिलासपूर में होता है डिस्टिक बिलासपूर में का नलवाडी काफी फेमस होता है उसके पास तो जानपूर की होली ध्यान रखनी है वो भी अविहाल फिलाल में हुई थी लोसर मेला ज इस तरह का मेला है बहुत फेमस है अभी होने वाला है जो मेला उसके बारे में आप कमेंट करके बता सकते हैं अगर आपके सराउंडिंग में इस तरह कोई मेला होता है 92 कोईशन में पूछा गया है बावा वैली इस लोकेट्टिड इन वीच इस विस्टिक आफ इमाचल पर देशी तो किन नौर मैं तो है बावा वैली को वैली ऑफ ग्रिप्स भी कहा जाता है यह अंगूरू की घाटी तो नौर यह रिवा वैली को ऒरारे में ध्यान रखना है पूछेगे हैं तो अभी एक में वेस्ट पूछा गया था क्योंक होता है घ्र में किनमोर में जोड का जाता है तो का जाता है और उजा आप गेमों के नाम याद रखे गार नाम के के लिए तक कि कोशैघ किन और के दिखना के लिए दिख्टम特 की तरहने चाहरे वागी हर बार की दरह कुछ हिंदी इंगीजिस के लिए-घ्ली त Tribal लेते हैं English के question से start करेंगे उससे पहले अगर आप ने भी दक हमें Telegram पर join नहीं कि है यह Telegram पर join करने Telegram पर join करने के लिए अपनी Telegram से add the rate or exam 31 कुछ ही इस तरह से search करें आपको हमारा Telegram चैनल जो है वो मिल जाएगा यह Telegram पर join कर लें 162,300 से दिक लोग जूड चुके है आप भी जूट चाहिए 165 प्वेशन देखते हैं बोलते हैं मांटें टॉप्स आर कवर्ड स्नो इन विंटर तो इसका होगा 165 का ऑप्षिन दी वीद मांटें टॉप्स आर कवर्ड विद स्नो इन विंटर एंटॉनियम पूछा गया है वेलरस का शाहिद हमने पहले भी इसका सही मितलब होता है आगे बोलते हैं उर्मी किस तरह से लिखा जाता है तो उर्मी जो है वो कुछ ऑप्षिन सी इस तरह से लिखा जाता है यहां रखेगा उर्मी जो है वो ऑप्षिन सी कुछ इस तरह से लिखा जाता है नीडर में कौन सा समास है नीडर में आपको समा समास बताना है इसमें आव्वे भाब समास आता है यह था सक्ती में कौन सा समास आता है जल्दी कमेंट करके बाद बाद बार एक्जाम में पूझे यह था सक्ती आगे 170 देखिए रिकत का उसर्ग है तो रिक्त का उपसर्ग बताना है कि क्या है तो अतिरिक्त जो है इसका उपसर्ग आएगा option B अतिरिक्त जो है इसका उपसर्ग है ध्यान रखिए तो यह हमने कुछ पांसात questions जो है वो हिंदी इंग्लिस के भी नहीं किया है इस तरह से सर्च करना अपने टेलिग्राम से और आज की वीडियो में इतना ही काफी है तो that's all for today thank you thank you very much for watching and listening it very patiently